Hello friends, welcome back to my channel Shyna Goyal. So friends, I hope आप सभी फिट एंड फाइन होंगे, हेल्दी होंगे और प्रिपरेशंस आपकी ज़ोरों पर चल रही होगी आपके एग्ज़ाम की। सो, देखिए, जैसे कि आप जानते हैं आपका लाइब्रेरी का पेपर तो ये पोस्टपोन हो चुका है, अब ये फेब्रुअरी में होगा। तो अभी आपका अपकमिंग एग्ज़ाम है experiential learning का, तो उसका जो एक टॉपिक है सेक्शन ए का पार्ट वन में कंप्लीट अपलोड कर चुकी हूँ। और आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे education for life and education through life and its reflection in the curriculum. देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इस पर आपको LONG Question हंड्रेड परसेंट आएगा ही आएगा, तो ये आप ध्यान से देखिएगा। और एज I always say कि आप बस मेरी वीडियो को देखिए चाहे मत, लेकिन इसको जो मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ इसको ध्यान से सुन लें तो आप अपनी लैंग्वेज में भी लिख कर आ सकते हैं ईजिली। सो फ्रेंड्स, वीडियो को कंप्लीट आप ध्यान से सुने, क्या इसका कॉन्सेप्ट है, क्या इसमें आपने पॉइंट्स मेंशन करने हैं, तो आपको बहुत अच्छे से ये सारा कुछ समझ में आ जाएगा। बहुत ईजी है, सिर्फ आपको दिक्कत क्या होती है कि मटेरियल हमने इसमें लिखना क्या है, तो वो भी यहाँ पर आपको प्लेंटी ऑफ मटेरियल मिलने वाला है। बस आपका फोकस होना चाहिए कॉन्सेप्ट समझने पर। बाकी आप ये स्क्रीनशॉट ले लीजिए, चाहे नोट डाउन कर लीजिए, जिस जो भी आपको कन्वीनियंट लगता है। सो स्टार्ट करते हैं एजुकेशन फॉर लाइफ के साथ। अब देखिए, दोनों चीज़ों में डिफरेंट, डिफरेंस है। First is education for life, जीने के लिए हमें एजुकेशन इंपॉर्टेंट है। Second is education through life, यानी कि हम जो लाइफ अपनी जी रहे हैं उसमें हमें इनफॉर्मल तरीके से, एजुकेशन फॉर लाइफ तो क्या हुआ कि फॉर्मल तरीके से हम जो एजुकेशन लेते हैं ना, वो अपनी ज़िंदगी में हमें कैसे हेल्प करेगी, ठीक है। एजुकेशन थ्रू लाइफ क्या हुआ कि जो हम लाइफ अपनी जी रहे हैं उससे हम क्या सीखते हैं, ठीक है। बेसिकली देखिए, एजुकेशन फॉर लाइफ का जो फंडा है इसको ट्रेडिशनल फॉर्म में क्या माना गया है, इसको माना गया है कि ये बस एक बंदे को, किसी भी पर्सन को जॉब के लिए प्रिपेयर करता है। ये एक ट्रेडिशनल फॉर्म है, या फिर किसी भी हम कहते हैं ना पिछड़े हुए थॉट्स की लाइफ एजुकेशन क्यों है, ताकि हम जॉब ले लें। क्यों भाई, लाइफ में सिर्फ जॉब ही रह गई, आपकी पर्सनल लाइफ होती है, ठीक है, आपकी सोशल लाइफ होती है, सारी चीज़ें आपकी लाइफ का ही पार्ट है, ठीक है। तो वो भी आपको कौन सिखाता है, आपकी जो एजुकेशन होती है, हम एजुकेशन लेते हैं, हम लर्निंग करते हैं, कितनी स्किल्स हम सीखते हैं सोसाइटी में उठना बैठना, ठीक है, हमारे कम्युनिकेशन स्किल्स इंप्रूव होते हैं, हमारी लैंग्वेज इंप्रूव होती है, ठीक है। Now but one's job isn't the definition of one's life. सिर्फ हम अगर सोचें कि एजुकेशन हमारी सिर्फ जॉब के लिए है तो ये हमारी लाइफ की डेफिनेशन नहीं है। Job is a part of life but life itself has many more aspects, ठीक है। ये बात सही है कि जीना है अगर अच्छे से, ठीक है, तो पैसे की ज़रूरत है हमें, मनी की ज़रूरत है, जॉब है या हमारा कोई बिजनेस है, वो चीज़ ज़रूरी है, लेकिन लाइफ के लिए और भी काफ़ी चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं।
नेक्स्ट देखिए इसमें है any educational system that teaches only job skills और offers only intellectual information is neglecting the essential needs of human beings. अब हमारी जो ह्यूमन नीड्स हैं, हम कहते हैं food, shelter, clothing and internet. Internet भी तो जुड़ ही गया ना हमारी आज की एसेंशियल नीड्स में, इसके बिना तो हम पढ़ाई नहीं कर सकते, है ना। और भी एंटरटेनमेंट का सोर्स है हमारा ये। तो सिर्फ जो इंस्टीट्यूट हमें इंटेलेक्चुअल इन्फॉर्मेशन ही दे रहे हैं, यानी कि हमें दिमागी तौर पर ही विकसित कर रहे हैं, वो हमारे कंप्लीट जो हमारे ह्यूमन बीइंग होने का कॉन्सेप्ट है ना, भगवान ने हमें दुनिया में भेजा है, सिर्फ जॉब करने के लिए थोड़ी भेजा है, है ना। तो हमारी जो एसेंशियल नीड्स हैं, हमारी इस दुनिया में होने का एहसास है, उसको इनकम्प्लीट करता है जो सिर्फ हमें इंटेलेक्चुअल इन्फॉर्मेशन देता है एजुकेशन सिस्टम। तो अब हमारे पास क्वेश्चन क्या अराइज होता है कि कैसा एजुकेशन सिस्टम बनाएं हम। अगर हम कहते हैं कि सिर्फ जॉब के लिए प्रिपेयर ना करें, तो एजुकेशन सिस्टम ऐसा होना चाहिए, ऐसा बनाया जाना चाहिए जो हमारा अटमोस्ट एम है लाइफ का, how to find lasting happiness in life. Lasting means जो हैप्पीनेस हमेशा हमारे साथ रहे, परमानेंट रहे, ठीक है। तो इसमें देखिए पॉइंट्स क्या होते हैं, हमारी लाइफ में क्या चीज़ें इंक्लूड करती हैं। We need proper training in how to live, skills such as how to find the right mate, ठीक है, अपना सही जीवन साथी कैसे ढूंढे हम, बच्चों की परवरिश किस तरह से करें, how to be a good employee, how to get along with the neighbours, how to concentrate our minds so that we can draw success into our endeavours. अब देखिए ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं आपके पास कि हमारा जो मेट है, हम अपनी पेरेंट्स की केयर कैसे करें, है ना, कोविड आया था उससे कैसे बच सकते थे, तो ये सारा एजुकेशन में हमें बताया जाता है, हेल्थ एंड हाइजीनिक चीज़ें, सारी चीज़ें हमें पता है, लेकिन हम उस चीज़ को फॉलो अगर करेंगे तभी तो वो चीज़ें इंप्लीमेंट होंगी हमारी लाइफ में। Then there are many such skills that are essential to prepare a child for adulthood. Basically एक पर्सन की अटमोस्ट प्रायोरिटी क्या होती है कि वो लाइफ में ना अपने कूल रहे और हैप्पी रहे, है ना। सो, अगर हम इसकी डायरेक्ट जो डेफिनेशन है एजुकेशन फॉर लाइफ इसकी बात करें तो ये आप हाईलाइटेड यहाँ पर देख सकते हैं। एजुकेशन फॉर लाइफ क्या है? It is a system that prepares the child to face the challenges of living as a human being and helps him to achieve balance and harmony in all he does. ठीक है, हमारी लाइफ में हम जो भी सर्कमस्टांसेस फेस करते हैं, चाहे वो कोई क्राइसिस हो, हेल्थ इश्यूज हो, ठीक है, कोई ब्रेकअप्स हो, अ, कोई भी लड़ाई झगड़ा हो, ठीक है, किसी पड़ोसी के साथ या घर वालों के साथ ही, ठीक है, हमें कोई फूड, अ, प्रॉब्लम हो जाए, कोई, कोई भी किसी तरह की भी प्रॉब्लम हो, तो वो इंस्टेंट आती है हमारे सामने। ऐसे तो नहीं है कि सभी प्रॉब्लम्स के बारे में हमें पहले ही पता होता है। तो एजुकेशन क्या काम करती है, जो इंस्टेंट हमारे सामने प्रॉब्लम्स आने वाली हैं या हम फेस करते हैं लाइफ में, उनके लिए हमें प्रिपेयर करती है कि हम किसी भी चीज़ के साथ किस तरह से डील करेंगे। एकदम से हमारी लॉटरी लग जाए, इतना पैसा आ जाए, उसको संभालना भी एक इशू बन जाता है, है ना। जब अम, नोटबंदी हुई थी तब क्या हुआ था, सभी के पास जो पुरानी करेंसी पड़ी थी, इतना इतना कैश लोगों ने इकट्ठा भर के रखा हुआ था, उनके लिए इशू क्रिएट हो गया था, बर्डन हो गया था कि इतना पैसा अब हम दूसरी जो नई करेंसी आ रही है उसमें कन्वर्ट कैसे करें। तो ये भी ट्रिक्स होते हैं जो एजुकेशन हमें सिखाती है। Then we are really talking about is preparing everyone, not just children, for true maturity. ठीक है, हम मैच्योरिटी की कदम पर बढ़े, यानी कि हम, अ, जो है ना सियानी सोच अपनाएँ या फिर सियाने जो है डिसीजंस लें लाइफ के रिलेटेड या फिर लाइफ में आने वाले इश्यूज के रिलेटेड। क्लियर? तो ये चीज़ आप देख सकते हैं, डायरेक्ट डेफिनेशन आप लोगों के पास है और इसका बेसिक जो कॉन्सेप्ट है ना वो भी आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए ये तो है एजुकेशन फॉर लाइफ। अब एजुकेशन थ्रू लाइफ का मटेरियल मैं आपके पास यहाँ पर नहीं लेकर आई हूँ, क्योंकि वो है क्या, एजुकेशन थ्रू लाइफ है आपकी experiential learning, learning by doing. जो चीज़ आप एक्सपीरियंस से सीखते हैं वही है आपकी लर्निंग, वही है आपकी एजुकेशन। तो एजुकेशन थ्रू लाइफ में आप वो सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करो जो मैंने आपको experiential learning में बताई हैं। ठीक है, कि लर्निंग बाय डूइंग होती है, हम रियल लाइफ में जो एक्सपीरियंसेस फेस करते हैं वो हम कभी नहीं भूलते, वो हमारी परमानेंट नॉलेज होती है। ठीक है, और उसमें जो हमने लर्निंग थ्योरी की थी कॉल्ब की, वो चीज़ें आप मेंशन कर सकते हैं इस, अ, एजुकेशन थ्रू लाइफ में भी। क्लियर? तो अब देखिए इसके जो बेसिक नेचर और कैरेक्टरिस्टिक्स हैं या फिर फीचर्स कह लो, इसको कुछ भी कह लो, नेचर, कैरेक्टरिस्टिक, फीचर्स, ये तीनों का मीनिंग सेम ही होता है और तीनों के अंदर सेम ही पॉइंट्स आते हैं of education for life and through life. First is holistic development of an individual, of the child, of the students, कुछ भी कह लो। होलिस्टिक मतलब कंप्लीट डेवलपमेंट बच्चे की, हम कहते हैं इंटेलेक्चुअल, सोशल, मेंटल, कॉग्निटिव जो भी होता है, इमोशनल डेवलपमेंट, मॉरल डेवलपमेंट, हर तरह से बच्चे की डेवलपमेंट हो, वो क्या होती है, होलिस्टिक डेवलपमेंट। क्यों ये चीज़ कैसे होगी, एक तो एजुकेशन हमें दे रहा है, दूसरा क्या है, हमें लाइफ एजुकेट कर रही है चीज़ों के बारे में, दोनों के मिक्स पॉइंट्स आपको नज़र में आएँगे। ठीक है, तो देखिए मैं आपको बताऊं, जो आपको ये मीनिंग अगर समझ में आ गया ना तो आप इसके नेचर और कैरेक्टरिस्टिक्स खुद से भी लिख सकते हो। ये मैंने कुछ आप लोगों के सामने मेंशन किए हैं, तो आपको ज़्यादा लर्न करने की भी ज़रूरत नहीं है। मीनिंग आपको पता होना चाहिए, आप खुद से बना सकते हो कि क्या इसकी नेचर है या कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं या फिर इसके फीचर्स क्या हैं। Then second is harmonious development. Harmonious development क्या होता है कि बंदा, कोई भी पर्सन है ना, वो पीसफुल रहना सीखे, और वो कहते हैं ना जियो और जीने दो, वो वाला फंडा कि चैन से खुद भी जियो और दूसरों को भी जीने दो, ऐसी चीज़ें। Then optimistic attitude towards life, बिल्कुल पॉजिटिव एटीट्यूड हम लाइफ की तरफ रखें। कोई भी प्रॉब्लम्स आती है उसको लेकर टेंस्ड ना हो, बल्कि उसके सोल्यूशन की तरफ भागे हम। अक्सर हम सभी की लाइफ में प्रॉब्लम्स आती हैं, कोई इस तरह की प्रॉब्लम्स भी आ जाती है, बिल्कुल टेंस्ड होने वाली होती हैं, लेकिन उस टाइम पर दिमाग पे कंट्रोल रख के जो सारा फोकस करना है ना, वो टेंशन लेने की बजाय उसके सॉल्यूशन सोचने की तरफ लगाओ, कभी भी लाइफ में आप पीछे नहीं रहेंगे। तो यही होता है optimistic attitude towards life. Clear? तो ये वैसे रियली मैं आपको बताऊं तो ये सभी की लाइफ का फंडा होना चाहिए। समझ लीजिए अगर आपने ये सोच अपना ली तो आपकी लाइफ में से टेंशन नाम का जो शब्द है ना, ये ख़त्म हो जाएगा। क्लियर? देन फोर्थ पॉइंट देखिए, डेवलप कल्चरल वैल्यूज़। अब एजुकेशन हमें कल्चर के बारे में बताती है। हम देखिए स्कूल में डिफरेंट डिफरेंट रिलीजन के बच्चे आते हैं, डिफरेंट कल्चर के, डिफरेंट कम्युनिटी के, तो वहाँ पर हमारी कल्चरल वैल्यूज़ इंक्रीज़ होती हैं। दूसरे कल्चर के प्रति हम रिस्पेक्ट शो करते हैं, अपनी तो करते ही करते हैं, है ना, अपने कल्चर की हम रिस्पेक्ट करते हैं, हमें उसके बारे में जानकारी होती है, हमें अपने ग्रंथों के बारे में पता है, जैसे कोई गायत्री मंत्र बोलना है, हमारे सब पूरा टिप्स पर होता है। ये चीज़ों की नॉलेज हमें होनी चाहिए, ठीक है, उस चीज़ की हम रिस्पेक्ट करें हमारे कल्चर की और दूसरों के कल्चर की भी, और पॉजिटिव एटीट्यूड होना चाहिए, यानी कि नेगेटिव वर्ड्स या फिर नेगेटिव एटीट्यूड कल्चर के प्रति नहीं होना चाहिए। ये चीज़ डेवलप होती है किसके लिए, किसकी हेल्प से? Education for life and through life. Clear? Then fifth point देखिए क्या है। अब एनवायरनमेंट की बात अगर हम करें, देखिए मैंने ना सभी पॉइंट्स आपको मेन मेन पूरे ठोस जो पॉइंट्स होते हैं वो बता दिए, इनको आप बिल्कुल तोड़ तोड़ कर कैसे मर्जी लिखे जाओ, लेकिन बेटर होता है कि पॉइंट्स आपके लिमिटेड और कंटेंट आपका पूरा सॉलिड, ऐसा होना चाहिए। Then aware about environment. Environment क्या है, जैसे हम पहाड़ों पे घूमने जाते हैं ना, कहते हैं कितना सुंदर एनवायरनमेंट है, लेकिन साथ साथ हम चिप्स का पैकेट खा रहे हैं और पैकेट फेंका बाहर, गंदगी फैला दी एनवायरनमेंट में, तो वो क्या क्रिएट होगी, उसके इश्यूज। तो इसके प्रति हमें हमारे अंदर अवेयरनेस होनी चाहिए कि जो एनवायरनमेंट हमें मिला है या फिर जो नेचर है, एनवायरनमेंट मीन्स हमारा सराउंडिंग्स जो कुछ भी है, ठीक है, एनवायरनमेंट हमारी कम्युनिटी है, सराउंडिंग है, नेचर है, नेचुरल रिसोर्सेज हैं, उनकी ब्यूटी को महसूस कीजिए और उनके लिए जो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है या फिर जो इश्यूज आते हैं उसको, उसके बारे में अवेयर रहना, अवेयर रहना और उसके लिए कोई ठोस कदम भी उठाना, और बस समझ लीजिए जो मैं कहना चाह रही हूँ, ठीक है। देन मेक रिस्पॉन्सिबल सिटीजन्स। अब एजुकेशन हमें बताती है कि हमारे जो फंडामेंटल राइट्स क्या हैं, फंडामेंटल ड्यूटीज़ क्या हैं, है ना, हम सभी लर्न करते हैं और धीरे धीरे जैसे हम मैच्योर होते जाते हैं हमें पता लगता है, हम बताते हैं कि ये देखिए, जैसे आप सीआईडी देखते हो आपको पता है कौन सी धारा किसके तहत लगती है, आधी चीज़ें तो हमें ऐसे ही पता लग गई। तो ये सीआईडी की एग्जाम्पल क्या है, एजुकेशन थ्रू लाइफ, लाइफ के एक्सपीरियंसेस। आप टीवी देख रहे हो उसमें से भी तो कुछ सीखते हो ना। थ्री इडियट्स मूवी देखते हैं, वहाँ पे हम क्या देखते हैं, एक वो होता है चतुर्लिंगन, वो रटता है सब कुछ, लेकिन जो आमिर खान होता है, है ना, वो क्या होता है, लर्निंग बाय डूइंग से सीखता है सब कुछ।
क्लियर? तो experiential learning हमेशा भारी पड़ती है किस पर? रट्टाफिकेशन पर, यानी कि रोट मेमोराइजेशन पर। नेक्स्ट देखिए है develop social and moral skills. हमारे सोसाइटी के प्रति क्या स्किल्स हैं, वैल्यूज़ हैं हमारी, ठीक है, मॉरल वैल्यूज़ क्या हैं, कैसे हमें उठना बैठना चाहिए, बड़ों से किस तरह से पेश आना है, छोटों से किस तरह से पेश आना है, ठीक है, अगर दस लोग खड़े हैं तो किस तरह से बात करनी है, सारे स्किल्स, सारी वैल्यूज़ पर्सन के अंदर होनी चाहिए। ये कौन सिखाता है? एजुकेशन सिखाती है और हमें हमारी खुद की लाइफ सिखाती है। देन है डेवलप लिंग्विस्टिक स्किल्स। अब लिंग्विस्टिक स्किल्स किसके रिलेटेड होते हैं? हमारी लैंग्वेज के रिलेटेड, ठीक है। लैंग्वेज हम सीखते कहाँ हैं? स्कूल में से, एजुकेशन से। हिंदी, पंजाबी, इंग्लिश, किस वर्ड को पहले लगाना है, किसको बाद में लगाना है। जैसे हमें अक्सर सिखाया जाता था कि राम को काट कर सेब खिला दो या फिर राम को सेब काट कर खिला दो, दोनों में फ़र्क पड़ गया ना बातों का। हम कहते कि मिसकम्युनिकेशन हो गया, हम मैं बोलना कुछ और चाहती थी लेकिन आप समझ कुछ और गए। तो लैंग्वेज, लिंग्विस्टिक स्किल्स जो हैं ये डेवलप होने चाहिए कि जो बात आप बोलना चाहते हो सटीक बस वही बात बोलो और सामने वाला उसको कुछ उलट पुलट ना समझे, वही समझे जो आप बोलना चाहते हो। तो ये स्किल्स हमारे कैसे डेवलप होते हैं, एक तो एजुकेशन से, दूसरा हमें लाइफ सिखाती है कि ऐसे नहीं बोलना चाहिए, आपको ढंग से बात करनी चाहिए, ठीक है। तो दोनों चीज़ें देखिए पैरेलली इसमें चल रही हैं और जो पॉइंट्स मैं जिस तरह से आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ, आप चाहे डिटो एग्जाम्पल्स एग्जाम में लिख कर आ जाना, बस मेरा नाम लिख कर लिख कर आ जाना, मार्क्स आपके पक्का आ जाएंगे। क्लियर? नेक्स्ट क्या है? वर्क एजुकेशन। अब देखिए वर्क एजुकेशन क्या है, हम कहते हैं कि एजुकेशन सिर्फ जॉब के लिए नहीं दी जाती, लेकिन जॉब के लिए भी तो दी जाती है ना। तो वर्क एजुकेशन सिखानी भी तो ज़रूरी है, ऐसे थोड़ी है कि हम बस पहाड़ों के नीचे लेटे हुए हैं उसका आनंद ले रहे हैं, कुछ काम तो करना पड़ेगा ना अपनी ज़िंदगी जीने के लिए। तो वर्क एजुकेशन के जो स्किल्स हैं वो स्कूल में सिखाए जाते हैं और हमारे अंदर क्या आती है, vocational efficiency. Vocational efficiency means हम आगे जाकर जो भी काम करना चाहते हैं, जैसे हम जाते हैं कि सिविल सर्विसेज में जाते हैं कुछ लोग, है ना, तो उनको एसएसटी सब्जेक्ट लेते हैं आगे जाकर, या फिर कोई बीटेक सिविल इंजीनियरिंग करते हैं, वो आर्किटेक्ट में डिज़ाइनिंग, बिल्डिंग्स, कंस्ट्रक्शन इस तरह के काम में जाते हैं। तो ये सारी क्या हैं, वर्क एजुकेशन, इसके रिलेटेड भी जानकारी एजुकेशन में दी जाती है। और हम रियल लाइफ में भी देखते हैं, हमारे घर पे कुछ काम चलता है, आधी नॉलेज तो हमें तभी हो जाती है कि ये चीज़ ऐसे करती है, है ना, हमारा घर इतने साइज़ का है, इतने बाय इतने डायमेंशंस है इसके, तो ये हमारा दो सौ गज का घर हो गया, है ना, इतने फीट का हमारी हाइट है वॉल्स की, सारी चीज़ें हम प्रैक्टिकल भी सीखते हैं और हमें एजुकेशन भी सिखाती है। Then be prepare for challenges of life, ये मैं काफ़ी डिटेल में आपको बता चुकी हूँ लाइफ में क्या-क्या चैलेंजेस आपके सामने आ सकते हैं। देन सेल्फ कॉन्फिडेंस, हमारे अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस आता है जब हमें पता है कि हम सिचुएशंस को हैंडल कर लेंगे, तो हमारे सेल्फ कॉन्फिडेंस को देखकर दस लोगों को और सेल्फ कॉन्फिडेंस आता है जो हमारे ऊपर डिपेंडेंट है, है ना। तो सेल्फ डिपेंडेंस, सेल्फ डिपेंडेंस होना सीखो कि अपने पैरों पर खड़ा होना, अपनी डिसीजन मेकिंग खुद और right decision making. Then enhance communication skills. Communication skills क्या है? किसी से बात करने का ढंग, कुछ ही शब्दों में अपनी सारी बात समझा दो उनको। क्लियर, समझ आ गया ये चीज़, इसके नेचर कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। अब देखिए इसका रिफ्लेक्शन करिकुलम में क्या है। करिकुलम क्या होता है? स्कूल में जो भी हम कहते हैं, स्कूल के दौरान जो कुछ बच्चा टाइम स्पेंड करता है, चाहे वो गेम्स खेलता है, कोई पीटी पीरियड में जाता है या फिर स्कूल में अपना काम करता है, स्कूल सब्जेक्ट्स पढ़ता है, लेबोरेटरी में जाता है, लाइब्रेरी में जाता है, whatsoever thing is being done during the school hours, वो क्या मेंशन होता है आपके करिकुलम में। क्लियर हो गई ये चीज़। करिकुलम में क्या होता है? एक तो आपकी करिकुलर एक्टिविटीज़ होती हैं, आपका सब्जेक्ट कंटेंट होता है, को करिकुलर एक्टिविटीज़ होती हैं, देन आपकी क्या होती हैं, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़। तो अब इसका रिफ्लेक्शन जो है एजुकेशन फॉर लाइफ का, एजुकेशन थ्रू लाइफ का, इसका रिफ्लेक्शन हमें करिकुलम में किस तरह से देखने को मिलता है, यानी कि करिकुलम कैसा होना चाहिए या फिर कैसा है हमारा आज के टाइम में जो हमें एजुकेशन देता है, ठीक है, for life and through life. अब देखिए first is flexible and dynamic curriculum. जो हमारा करिकुलम है स्कूल का वो हमेशा फ्लेक्सिबल या फिर डायनामिक होना चाहिए, यानी कि रिजिड करिकुलम नहीं होना चाहिए जो आज बन गया और दस सालों तक वही चलता रहेगा, ऐसा नहीं होना चाहिए। हमेशा न्यू अपडेशंस करिकुलम में होनी चाहिए, क्योंकि हम क्या कहते हैं किसी भी पर्सन की जो डेवलपमेंट है, डेवलपमेंट क्या है, ऑनगोइंग प्रोसेस है, स्टैटिक नहीं है, डायनामिक है। तो करिकुलम को आप स्टैटिक कैसे कर दोगे, ठीक है। फ्लेक्सिबल होना चाहिए, टाइम टू टाइम अपडेट होना चाहिए, जिस तरह की चेंजेस हम रियल लाइफ में देखने को मिलती हैं वो चीज़ें करिकुलम में ऐड होनी चाहिए। इसकी मैं आपको बेस्ट एग्जांपल देना चाहूँगी, जैसे ICT skills, information and communication technology जो है यूज़ हो रही है, टीचर्स ने भी ये सारी चीज़ें सीखी हैं। सोचो जो हिंदी पंजाबी के टीचर्स हैं या फिर जो लैंग्वेज के टीचर्स हैं जिनको कंप्यूटर की जानकारी नहीं है, उन्होंने भी सीखा ऑनलाइन किस तरह से पढ़ाना है या फिर स्मार्ट क्लास में किस तरह से सिखाना है बच्चों को। तो वो क्या है, रिफ्लेक्शन इन करिकुलम ही तो है। आईसीटी को उन्होंने अपने करिकुलम में एम्बेड किया ताकि टीचिंग वो आईसीटी के थ्रू कर पाएँ। देन देखिए इंटीग्रेटेड करिकुलम, यानी कि सारा कुछ इंटीग्रेट होना चाहिए करिकुलम में। फिजिकल एक्टिविटीज़ होनी चाहिए, मॉरल एक्टिविटीज़, ठीक है, कल्चरल एक्टिविटीज़ होनी चाहिए, हमारी जो कोर्स कंटेंट के रिलेटेड है, डिबेट, सेमिनार, डिस्कशन, प्रोजेक्ट, सब कुछ ही होना चाहिए। ये हो गया आपका इंटीग्रेटेड करिकुलम के अंदर। अब इसमें लर्निंग बाय डूइंग के मेथड्स होने चाहिए, लाइक प्रोजेक्ट मेथड है, डिस्कशन मेथड है, ये दोनों मैंने आपको बता दिए। दो आप मुझे बताएंगे कमेंट करके लर्निंग बाय डूइंग के मेथड्स, ठीक है। तो वो एम्बेड होने चाहिए ताकि बच्चे experiential learning से सीख पाएँ। Then develop the cognitive, social, emotional, cultural and moral skills of the students. बच्चों के कॉग्निटिव किसके साथ रिलेटेड है? माइंड के साथ, सोसाइटी के साथ सोशल स्किल्स, इमोशंस के साथ हमारी इमोशनल स्किल्स, और हमारी जो कल्चर है, रिलीजन है, उसके साथ हमारे कल्चरल स्किल्स, और जो हमारे एथिक्स हैं ज़िंदगी के, उसके साथ कौन सा रिलेटेड है? मॉरल स्किल्स। यानी कि बच्चे की हॉलिस्टिक डेवलपमेंट हो, हारमोनियस डेवलपमेंट हो, ओवरऑल डेवलपमेंट हो, उसके लिए हमें ये सारे स्किल्स कहाँ से सीखने को मिलते हैं? करिकुलम ने अपने अंदर समाये हुए हैं और बच्चों को टाइम टू टाइम ये चीज़ें देते रहते हैं, ठीक है, via education, via teaching, through via the teachers. अब देखिए इसमें मैंने आपको बताया कि करिकुलर एक्टिविटीज़ होती हैं, को करिकुलर एक्टिविटीज़ होती हैं, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ होती हैं। जैसे स्कूल असेंबलीज होती है या फिर कॉलेज असेंबली होती है, आ, हम कहते हैं कि आज इस सेक्शन की टर्न है, उस सेक्शन की टर्न है, डिबेट्स होती हैं, डिक्लेमेशन कॉन्टेस्ट होते हैं, फील्ड ट्रिप्स होती हैं। जैसे रिसेंटली अगर मैं पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करूं तो मेरी डॉटर है फिफ्थ क्लास में, तो उसको लेकर गए थे वेरका के मिल्क प्लांट में, ठीक है, दिखाने के लिए कि कैसे दूध बनता है, कैसे घी निकलता है एंड सो ऑन। तो फिफ्थ क्लास से ही समझ लीजिए फील्ड ट्रिप्स, आपके एक्सकर्शन ट्रिप्स ये स्टार्ट हो जाते हैं कि बच्चों को प्रैक्टिकली चीज़ें दिखाई जानी चाहिए। क्लियर? तो ये क्या हुआ आपका करिकुलम में ये चीज़ें एम्बेड होती हैं। देन इज एनएसएस एक्टिविटीज़, ठीक है, एनएसएस एक्टिविटीज़ ये स्कूल का पार्ट होती है, आपको पता होगा, इसके मार्क्स भी आपके जो आपकी रिपोर्ट कार्ड है उसमें जुड़ते हैं और आगे जाकर बहुत हेल्प करते हैं आपको। जो एनएसएस एक्टिविटीज़ हैं, एनसीसी कैंप्स लगते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या है, जो एनवायरनमेंट एजुकेशन है इसको कंपलसरी बनाया गया है करिकुलम में, ताकि जो बच्चे हैं उनको एनवायरनमेंट के बारे में वो अवेयर हो, ठीक है, और उसके बारे में वो अच्छे से नॉलेज हो बच्चों को कि एनवायरनमेंट में क्या कुछ होता है, flora, fauna, nature, natural resources, ये सारा कुछ होता है इसमें, ठीक है। Then comes the vocational training जो हमने डिस्कस की है, वर्क एक्सपीरियंस, वर्क एजुकेशन से ही वर्क एक्सपीरियंस मिलेगा। उसके बाद जो आईसीटी की बात मैंने आपको बोली है, कंप्यूटर एजुकेशन, ठीक है, आईसीटी को करिकुलम में उसका एक साझा साथी बनाया गया है जिसके थ्रू करिकुलम कंटिन्यू होगा, ठीक है, आईसीटी की हेल्प से। देन इंटर्नशिप प्रोग्राम होता है। अगर आपको पता है एनईपी 2020 जो आया है उसमें क्या बोला गया है कि सिक्स्थ क्लास से बच्चों की इंटर्नशिप प्रोग्राम जो है स्टार्ट हो जाएगी, यानी कि सिक्स्थ क्लास के स्टूडेंट्स 10 दिन की जो हम कहते हैं ना ट्रेनिंग पे जाते हैं किसी फैक्ट्री में या फिर कहीं पे भी बच्चा ट्रेनिंग पर जा सकता है और वो सर्टिफिकेट बाकायदा उनको मिलेगा, ठीक है। एनईपी 2020 ये चीज़ कहती है।
Then is cooperative learning. जैसे हम बोलते हैं कि ग्रुप्स में काम करना, प्रोजेक्ट मिलते हैं, एक तो इंडिविजुअल प्रोजेक्ट होते हैं, ग्रुप प्रोजेक्ट होते हैं। ग्रुपिज्म में काम करना, कोऑपरेटिव लर्निंग मतलब कंबाइंड लर्निंग जहाँ पर होती है, एक दूसरे की सहायता से काम करना। So I am sure friends, अब ये जो कॉन्सेप्ट है ना, इस चीज़ का आप कभी नहीं भूलोगे, ठीक है। तो अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इसे थम्स अप ज़रूर दिखाइए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और हमारा आज का टॉपिक यहाँ पर होता है कंप्लीट। और देखिए फ्रेंड्स, जब आप ये कोई भी आंसर करते हो ना b.ed में, तो उसको वाइंड अप करना होता है। आंसर की स्टार्टिंग एक इंट्रोडक्शन से देनी होती है और उसके एंड में हमें देना होता है कंक्लूजन। कंक्लूजन के दो नंबर होते हैं, अगर नहीं लिखा ना तो दो नंबर चले जाएंगे, फिर मत बोलना कि मैम आपने पढ़ाया था, हमने वही लिखा और मार्क्स कम आए, ठीक है। तो पेपर प्रेजेंट करने का वे मैं हमेशा हर वीडियो में मैं आपसे कहती हूँ कि b.ED में जो आपके पेपर प्रेजेंटेशन है उसका बहुत इफेक्ट पड़ता है। तो वो किस तरह से करनी है आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, वो आप ज़रूर देखिए कि LONG क्वेश्चंस को किस तरह से अटेम्प्ट करना है और SHORT क्वेश्चंस को किस तरह से अटेम्प्ट करना है, कितने पेजेस में अटेम्प्ट करना है, वो सारी जानकारी आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वो ज़रूर चेक कीजिएगा। So friends, see you in the next session, till then keep watching.